नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं इन वजहों से होता है गठिया रोग। चार तरह का होता है गठिया, इसको जड़ से ख़त्म करने का सबसे आसान घरेलू उपाय क्या है, इसी बारे में आज हम सभी इस वॉइस ओवर के माध्यम से जानेंगे। आजकल हमारी दिनचर्या, हमारे खान पान से गठिया का रोग 45 से 50 वर्ष के बाद बहुत से लोगों में पाया जा रहा है। हमारे शरीर के जोड़ों में दर्द होता है। गठिया के पीछे यूरिक एसिड की बड़ी भूमिका रहती है। इसमें हमारे शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है। यूरिक एसिड के कण घुटनों एवं अन्य जोड़ों में जमा हो जाते हैं। जोड़ों में दर्द से रोगी का बुरा हाल रहता है। इस रोग में रात को जोड़ों का दर्द बढ़ता है और सुबह अकड़न महसूस होती है। इसकी पहचान होने पर इसका जल्दी ही इलाज कराना चाहिए, अन्यथा जोड़ों को बड़ा नुकसान हो सकता है। हम यहाँ पर गठिया के अचूक घरेलू उपाय बता रहे हैं, जिससे आप अपनी देखभाल खुद घर बैठे कर सकते हैं। मनुष्यों के शरीर के कई भाग होते हैं तथा उम्र के अनुसार गठिया रोग कई प्रकार का होता रहता है। रूमेटाइड आर्थराइटिस, जी हाँ, इस गठिया रोग के कारण छोटी उंगलियों के जोड़ जैसे उंगलियां, कोहनियां, कलाइयों, घुटनों, टखनों इत्यादि में दर्द होने लगता है तथा इन अंगों में अकड़न हो जाती है। हड्डियों के जोड़ों में सूजन आ जाने के कारण उपस्थितियां तो क्षतिग्रस्त हो ही जाती हैं तथा इसके साथ में जो मांसपेशियां, कंडराएं तथा कोशिकाएं होती हैं उनमें विकृतियां उत्पन्न हो जाती हैं, जिसके कारण रोगी व्यक्ति में विकलांगपन जैसी समस्या हो जाती है। यह रोग पुरुषों से अधिक महिलाओं को होता है। इसके अलावा जानते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस। इस प्रकार का गठिया रोग उम्र के बढ़ने के साथ होने वाला एक सामान्य रोग है जो हड्डियों के जोड़ों के घिस जाने के कारण होता है। इस रोग के कारण रोगी के नितंब, रीढ़ की हड्डी, घुटने अधिक प्रभावी होते हैं। कभी-कभी यह रोग उंगलियों के जोड़ों में भी हो जाता है। इस रोग के कारण इन अंगों में तेज दर्द होता है। इसके अलावा गाउटी आर्थराइटिस, इस गठिया रोग के हो जाने के कारण पैर के पंजों में बहुत तेज दर्द होता है और यह दर्द इतना अधिक होता है कि पंजों को हल्के से छूने पर रोगी अपना पंजा एक ओर को हटा लेता है। जब यह रोग अधिक पुराना हो जाता है तो इससे संबंधित हड्डियां धीरे-धीरे क्षतिग्रस्त होने लगती हैं, जिसके कारण व्यक्ति में विकलांगता उत्पन्न होती जाती है। गाउट गठिया रोग से पीड़ित लगभग तीन प्रतिशत रोगी पथरी रोग के शिकार, यानी कि पथरी रोग के शिकार रोगी हो ही जाते हैं वो। यह रोग पुरुषों को अधिक होता है। सर्वकल जिसे हम सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस भी बोलते हैं। इस रोग के कारण गर्दन की हड्डियों और कमर के निचले भाग में तेज दर्द तथा अकड़न हो जाती है। इन सभी गठिया रोगों की पहचान जान लीजिए। इन रोगों के कारण हड्डियों के जोड़ों के पास तेज दर्द, सूजन तथा अकड़न हो जाती है। जब मौसम में बदलाव होता है तो इस रोग के कारण और भी तेज दर्द होना शुरू हो जाता है तथा सूजन भी अधिक बढ़ जाती है। गठिया होने के कारणों को जान लीजिए। इस रोग के होने का सबसे मुख्य कारण हड्डियों के जोड़ों में यूरिक एसिड का जमा हो जाना होता है। भोजन में अधिक प्रोटीन का सेवन करने से भी यह रोग हो जाता है। अधिक दवाइयों का सेवन करने के कारण भी गठिया रोग हो सकता है। श्रम तथा व्यायाम की कमी होने के कारण भी हो सकता है। शरीर में कब्ज तथा गैस बनाने वाले पदार्थों का खाने में अधिक सेवन करने के कारण भी गठिया रोग हो सकता है, जैसे मिर्च, मसाले, नमक, दाल, इसके अलावा सभी प्रकार के मांसाहार का सेवन। गठिया का घरेलू रामबाण उपाय जान लीजिए। दो बड़े चम्मच शहद और एक छोटा चम्मच दालचीनी का पाउडर सुबह और शाम एक गिलास मामूली गर्म जल से लेना है आपको। एक शोध में कहा गया है कि चिकित्सकों ने नाश्ते से पहले एक बड़ा चम्मच शहद और आधा छोटा चम्मच दालचीनी के पाउडर का मिश्रण गर्म पानी के साथ दिया। इस प्रयोग से केवल एक हफ्ते में तीस प्रतिशत रोगी गठिया के दर्द से मुक्त हो गए। एक महीने के प्रयोग से जो रोगी गठिया की वजह से चलने फिरने में असमर्थ हो गए थे, वे भी चलने फिरने लायक हो गए। पारिजात पेड़ के पांच पत्ते तोड़ के पत्थर में पीस लें और चटनी बनाएं। फिर एक गिलास पानी में इतना गर्म करें इसको कि पानी आधा हो जाए, फिर इसको ठंडा करके पीना है आपको। बीस बीस साल पुराना गठिया का दर्द भी इससे दूर हो जाता है। यह उपाय लगातार कुछ महीनों तक करने से गठिया का खात्मा हो जाता है। आपको गठिया से पूरी तरह से आराम मिल सकता है। बस निरंतरता के साथ ये प्रयोग आपको करना होता है। अगर घुटनों और जोड़ों के दर्द में किसी भी प्रकार की दवा से आराम न मिलता हो तो ऐसे लोग हार सिंगार यानी कि पारिजात पेड़ के दस से बारह पत्तों को पत्थर पे कूटकर एक गिलास पानी में उबालें। जब पानी एक चौथाई बच जाए तो बिना छाने ही ठंडा करके पी लें। इस प्रकार से नाइन्टी दिन में चिकनाई पूरी तरह से वापस बन जाएगी। अगर कुछ कमी रह जाए तो फिर एक महीने का अंतर दे करके फिर से nineteen ninety not nineteen sorry नब्बे दिन तक इसी क्रम को दोहराएं, निश्चित लाभ की प्राप्ति आपको होगी। बस नब्बे दिनों तक ये प्रयोग करते रहें। लहसुन की दस कलियों को सौ ग्राम पानी एवं सौ ग्राम दूध में मिलाकर पकाकर उसे पीने से दर्द में शीघ्र ही लाभ होता है। सुबह के समय सूर्य नमस्कार और प्राणायाम करने से भी जोड़ों के दर्द से स्थायी रूप से छुटकारा मिलता है। एक चम्मच मेथी बीज रात भर साफ पानी में लगने दें या गलने दें, इससे सुबह पानी निकाल दें और मेथी के बीज अच्छी तरह से चबा चबा करके खाएं। मेथी बीज की गर्म तासीर मानी जाती है। यह गुण जोड़ों के दर्द को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। गठिया के रोगी चार से छः लीटर पानी पीने की आदत डाल लें तो उनको फ़ायदा होगा। इससे ज़्यादा पेशाब होगा और अधिक से अधिक विजातीय पदार्थ और यूरिक एसिड बाहर निकलते रहेंगे बॉडी से। एक बड़ा चम्मच सरसों के तेल में लहसुन की तीन चार कुली पीस कर डाल दें। इसे इतना गर्म करें कि लहसुन भली प्रकार पक जाए। फिर इसे आंच से उतार कर मामूली गर्म हालत में इससे जोड़ों की मालिश करने से दर्द में तुरंत राहत मिल जाती है। प्रतिदिन नारियल की गिरी के सेवन से भी जोड़ों को ताकत मिलती है। प्रातःकाल खाली पेट एक लहसुन की कली दही के साथ दो महीने तक लगातार लेने से जोड़ों के दर्द में आशातीत लाभ प्राप्त होता है। 250 ग्राम दूध एवं उतने ही पानी में दो लहसुन की कलियां, एक एक चम्मच सौंठ और हरड़ तथा एक एक दालचीनी और छोटी इलायची डालकर उसे अच्छी तरह से धीमे आंच पे पकाएं। पानी जल जाने पर उस दूध को पिएं, शीघ्र आपको लाभ प्राप्त होगा। संतरे के रस में 15 ग्राम कार्ड लीवर ऑयल मिला करके सोने से पहले लेने से गठिया में बहुत लाभ मिलता है। काली मिर्च को तिल के तेल में जलने तक गर्म करें। उसके बाद ठंडा होने पर उस तेल को मांसपेशियों पर लगाएं, दर्द में तुरंत आराम मिलेगा। दो तीन दिन के अंतर से खाली पेट अरंडी का 10 ग्राम तेल पिएं, इससे भी आपको लाभ होगा। इस दौरान चाय कॉफ़ी कुछ भी न लें, जल्दी ही आपको फ़ायदा होगा। दर्द वाले स्थान पर अरंडी का तेल लगा करके उबाले हुए बेल के पत्तों को गरम गरम बांधें, इससे भी तुरंत लाभ मिलता है। हर सिंगार के ताज़े चार से पाँच पत्ती को पानी के साथ पीस लें। इसका सुबह शाम सेवन करने से अति शीघ्र स्थायी लाभ प्राप्त होता है। गठिया रोग को अपनी क्षमता के अनुसार हल्का व्यायाम अवश्य ही करना चाहिए जिनको भी गठिया है, क्योंकि इनके लिए अधिक परिश्रम करना या अधिक बैठे रहना दोनों ही नुकसानदायक होता है। 10 ग्राम लहसुन की कलियां लें, इसे सेंधा नमक, जीरा, हींग, पीपल, काली मिर्च एवं सौंठ पाँच पाँच ग्राम के साथ पीसकर मिला लें। फिर इसे अरंड के तेल में भून करके शीशी में भर लें। इसे एक चम्मच पानी के साथ दिन में दो बार लेने से गठिया में आशातीत लाभ प्राप्त होता है। सौंठ का एक चम्मच पाउडर का नित्य सेवन गठिया में बहुत लाभदायक होता है। गठिया रोग में हरी साग सब्जी का इस्तेमाल बेहद फायदेमंद रहता है, इसलिए करना ही चाहिए। पत्तेदार सब्जियों का रस भी बहुत लाभदायक होता है। गठिया रोग का उपचार करने के लिए सबसे पहले शरीर में जमा यूरिक एसिड को घुला करके शरीर से बाहर निकालने वाले पदार्थ जैसे पोटेशियम प्रधान खाद्य पदार्थ लौकी, तरबूज, ककड़ी, खीरा, पत्ता गोभी, पालक, सफ़ेद पेठा इत्यादि के रस को प्रतिदिन पीना चाहिए और फिर उपवास रखना चाहिए। नींबू, अनानास, आंवला तथा संतरे का रस पीकर उपवास रखने से भी गठिया रोग में बहुत अधिक लाभ होता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को कुछ सप्ताह तक बिना पका हुआ भोजन करना चाहिए, यानी कि कच्चे फल और सब्जियों पर जीवन व्यतीत करना चाहिए। कुछ दिन तक गठिया रोग से पीड़ित रोगी को मौसम के अनुसार फल तथा सलाद और हरी सब्जियों का रस पीना चाहिए, इससे भी काफ़ी लाभ होता है। इस रोग से पीड़ित रोगी यदि प्रतिदिन नारियल का पानी पिए तो उसे बहुत अधिक लाभ होता है। अंगूर तथा शरीफा फलों को कुछ दिनों तक खाने से रोगी को बहुत अधिक लाभ मिलता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को कच्चे आलू का रस पिलाना भी अधिक फायदेमंद होता है। गठिया रोग से पीड़ित रोगी को रात के समय में दो से तीन अंजीर, दस मुनक्का तथा एक खुबानी को भिंगोने के लिए रख दें और सुबह के समय में उठकर इसे खा लें। इससे गठिया रोग में बहुत अधिक लाभ मिलता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को अपने भोजन में दाल, दही, दूध, तली भुनी चीज़ें तथा चीनी का सेवन नहीं करना चाहिए। इस रोग से पीड़ित रोगी को पानी अधिक से अधिक मात्रा में पीना चाहिए। गठिया रोग से पीड़ित रोगी को रात के समय में तांबे के बर्तन में पानी रखना चाहिए। इस पानी को सुबह उठकर पीने से गठिया रोग ठीक हो जाता है काफ़ी हद तक और लाभ प्राप्त होता है इसमें। इस रोग से पीड़ित रोगी को लहसुन अधिक खाना चाहिए। सुबह के समय में अंकुरित मेथी दाना तथा शहद का सेवन करने से भी गठिया रोग में काफ़ी हद तक लाभ मिल जाता है। गठिया रोग से पीड़ित रोगी यदि प्रतिदिन खजूर तथा तिलों से बने हुए लड्डुओं का सेवन करे तो उससे यह रोग कुछ दिनों में कंट्रोल कर सकता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को अदरक तथा तुलसी का रस हल्के गर्म पानी में डाल करके पीना चाहिए। यह रोगी के लिए बहुत अधिक लाभदायक होता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को सप्ताह में एक बार उपवास अवश्य करना चाहिए। गठिया रोग से पीड़ित रोगी यदि प्रतिदिन सुबह के समय में लगभग 240 मिलीलीटर सूर्य तप्त द्वारा बनाया गया हरी बोतल का पानी पिए और गठिया रोग से प्रभावित भाग पर इस जल को लगाए तो उसका यह रोग कुछ ही दिनों में ठीक हो जाता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को सूर्य की रोशनी में आने पर शरीर की प्रतिदिन कम से कम 10 मिनट तक सिकाई करनी चाहिए, क्योंकि सूर्य की किरणों में लाल रोशनी इस रोग को बहुत जल्दी ठीक करने के लिए प्रभावी होती है, इसीलिए इस रोशनी को जरूर लेना चाहिए। इस रोग से पीड़ित रोगी को गठिए से प्रभावित भाग पर मिट्टी की गीली पट्टी का लेप करना चाहिए। गठिया रोग से पीड़ित रोगी को एनीमिया या एनीमा क्रिया करके अपने पेट की सफाई करनी चाहिए और फिर प्राकृतिक चिकित्सा से उपचार कराना चाहिए। गठिया रोग से पीड़ित रोगी को कटी स्नान, मेहन स्नान, धूप स्नान तथा भाप स्नान करना चाहिए और इसके बाद शरीर पर सूखा घर्षण स्नान यानी कि सूखे तौलिए से शरीर को पोंछना करना चाहिए। इस रोग को ठीक करने के लिए गर्म पानी में पैरों को धोना चाहिए, जिसके फलस्वरूप गठिया रोग जल्दी ठीक हो जाता है। गठिया रोग से प्रभावित भाग पर गर्म पट्टी करने तथा गर्म मिट्टी की पट्टी करने या गर्म ठंडी सिकाई करने से रोगी को बहुत अधिक लाभ मिलता है। प्रतिदिन योग निद्रा करने से गठिया के रोगी को बहुत अधिक लाभ मिलता है। गठिया रोग से पीड़ित रोगी को अपने जोड़ों की हल्की शुष्क मालिश करते रहनी चाहिए तथा नींबू के रस को गठिया से प्रभावित भाग पर लगा करके मालिश करने से गठिया रोग जल्दी ठीक हो जाता है। गठिया रोग के कारण प्रभावित स्थान पर जो सूजन पड़ जाती है उस पर बर्फ़ की ठंडे पानी की पट्टी करने से सूजन कम हो जाती है और रोगी को इस रोग की वजह से जो दर्द होता है वह कम हो जाता है। गठिया रोग से प्रभावित भाग पर नारियल या सरसों के तेल में कपूर मिलाकर के मालिश करने से जोड़ों की अकड़न कम हो जाती है और दर्द भी कम हो जाता है। गठिया रोग से पीड़ित रोगी को एक चुटकी हल्दी खा करके ऊपर से पानी पीने से दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। इस रोग से पीड़ित व्यक्ति यदि हर सिंगार की चार से पाँच पत्तियों को पीसकर एक गिलास पानी में मिला करके सुबह तथा शाम को लगातार दो से तीन सप्ताह तक पिए तो उसका गठिया रोग जल्दी ही ठीक हो जाता है। टब के पानी में नमक डालकर तीस मिनट तक पानी में लेटे रहने से गठिया रोग में काफ़ी आराम मिलता है और पीड़ित ठीक होने लग जाता है। इस रोग को ठीक करने के लिए कई आसान से तरीके हैं जिन्हें प्रतिदिन करने से गठिया रोग जल्दी ही ठीक हो जाता है। ये आसान टिप्स इस प्रकार से हैं, जान लीजिए। ये आसन है कुछ एक जिन आसनों को करना बहुत फायदेमंद रहता है, जैसे पद्मासन, वज्रासन, उज्जयाई, सूर्यभेदी प्राणायाम, भस्त्रिका, नाड़ी शोधन, सिद्धासन, गोमुखासन, गोरक्षासन, सिंहासन तथा भुजंगासन इत्यादि। ये सारे आसन हैं जो बेहद लाभकारी होते हैं। इसमें ये उपाय आजमाने से पहले आप अपने डॉक्टर से इसके बारे में जानकारी लेकर और भी अच्छे से समझ लें और फिर घर बैठे इसका इलाज आप कर सकते हैं, क्योंकि एक बार समझना बहुत ज़रूरी होता है। किसी भी कार्य को जब आप नहीं जानते हैं तो उसे करने के लिए आपको अच्छे चिकित्सक या गुणी की सलाह ज़रूर ले लेनी चाहिए, बहुत ज़रूरी होता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।